मुंबई में अपना एक छोटा सा आशियाना मोना ये हर किसी का सपना होता है वो सपने को सागा करने के लिए वो आदमी दिन राख महरत करता है और अपनी महरत की कमाई से मुंबई में एक छोटा क्यों ना हो लेकिन खरीद लेता है उस आदमी के लिए वो छोटा पर किसी महर से कम नहीं होता लेकिन जब से सरकार ने छोपणबटी वासियों का जीवन सतर्थ सुधार्णी की उद्देश से छोपणबटी पुनादमास योशना लाए हैं तब से लोगों की परिशानी बढ़ती जा रही है इस योशना के कारण कई लोग बेघर हुए हैं और कई लोग बेघर होने की कदार पर आखड़े हैं इस प्रकल्प के बारे में पूरी जानकारी अफ़ना होने के कारण उनकी समझ में नहीं आ रहा कि वो अपने घर को कैसे बचाएं लोगों के इनी स्कारी परिश्चानियों को देखते हुए हम आपको SRA विशेशक्यों द्वारा फूरी जानकारी अफ़कत कराएंगे ताकि आप SRA और पिल्टर के भोके से अपने आपको बचा सकें उसके पहले एक नजर डालते हैं SRA योजना पर SRA यानि Slum Rehabilitation Authority जिसे महराष्ट सरकार द्वारा 1997 में स्तापित किया गया है इस योजना के अंतरगत छोपडी धारब को बेडिंग में घर मुहया करवाया जाता है जो उनके रहन सहन को उच्च दरजा प्रदान कर सके इस योजना में पहले 1995 के कागजपत्रों के आधार पर पात्रता की जाती थी फिर उस पात्रता की अउधी को 2014 में 2000 तक करा दिया गया अब 2018 में सरकार ने उस अउधी को बढ़ा कर 2011 कर दिया है जिसमें कुछ शर्टे भी रखी गई है लेकिन देखा जाता है कि ऐसारे की इस योजना से लाखों लोग बेघर हो गये है कई लोगों ने अपने घर बेच दिये है और कई लोग जो बच्चे है वो आज भी अपने घर को पाने के लिए संघर्ष कर रहे है इस योजना से लोगों को एक जोपड़ पट्टी से निकाला जा रहा है और दूसरे जोपड़े में पहुचाया जा रहा है इसका मतलब यह है कि जो बेडिंग इस योजना के अंतरगत बनाई जा रहे है वो किसी जोपड़े से कम नहीं है सरकार ने ये योजना गरिबों के रहन सहन को बढ़ावा देने के लिए बनाया था लेकिन अगर इस योजना को देखा जाए तो सरकार लोगों को उच्चस्तर के घर देने में विफल रही है और लाखों लोग अपने जोपड़े से भी बेखर हो गये है जिसका सरकार ने कोई उपाय नहीं निकाला इस योजना से गरिब जन्ता को घर मिलता नहीं दिख रहा है लेकिन बेड़ा की जेद जरूर भर रही है जिसमें ऐसारे के अधिकारी भी शामिल है यह योजना जहां गरिबों को एक उच्चस्तरिय घर प्रदान करने की थी वही वे जोपड़ी धारत इस योजना से तरस्त है और वे दर-दर भटक रहे हैं और उनकी कोई सुनवाई नहीं की जाती इससे यह सफर्ष्ट होता है कि यह योजना सिर्फ बिल्डरों को फाइदा पहुचाने की लिए बनाई गई है आज की समय में देखा जाए तो ऐसारे भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा केद्र बचुका है जो गरिबों के जोपड़े उचाडने का एक कारण है सर्वीज श्री, WMD News में आपका स्वावच है सर्वीज श्री, आपको क्या लगता है जो लोग पीडिव हैं, वो अपनी परिशानियां लेके एसारे के पार जा रहे है लेकिन वहां पर उटकी परिशानियों का कोई निवायड नहीं होना एसारे लोगों के लिए काम क्यों नहीं कर पार है एसारे के पास टोटल इंट्रसक्चरी नहीं है कि जो एसारे काम कर सके उनके पास टोटल खाली 85 मैंपावर है माहाँ पे कि उसके अंदर सियो को छोड़ करके टोटल मिला के 85 लोगों मिलकर पी पूरे बंबे में 1513 प्रोजेक चलते हैं अगर हम लोग एक प्रोजेक को 500 पैनेंट का भी प्रोजेक पकड़ते हैं तो आप समझ लीजिए कि साड़े साथ लाग घर होगी जिसमें 35 लोग और इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट रही है और इनके पास जो स्टाफ है दोस्तों इन्होंने कॉंट्रेक्ट पे लिया हुआ है अब यहां पे 85 आदमी मिलकर के साड़े साथ लाग घर के बारे में फैसला लेंगे और इस हो सकता है मैं आपके एक बताता हूं वहां पे वहां पे एक रेजिस्टार रहे एक असेस्ट रेजिस्टार रहे यह जोइन डेजिस्टार रहे यह और नहीं गिया गया यह दो जन मिलकर के साड़े साथ लाग घर का करेंगे कैसे पूरा हो सकता है इंपॉसिबल मगर वहां पे लोग जाते हैं अपना अप्लिकेशन देते हैं के लिए जाते हैं को डेटी मिलती हुए और होगा कब होगा साड़े साथ लाग लोगों के लिए हम लोग खाली वहां पे 80-85 अद्में बढ़ाकर के करने काम कराने बठे हैं तो यह जनब में नहीं काम हो सकता है और वहां पे जितने लोग हैं उन लोगों के पास काम इतना इस वजह से कोई भी काम निल हो आज और मैं 85 का जो लिस्स बता रहा हूं मैं आपके 85 में डेपुर्टी रेजिस्टर से लेके जोई अमने तर्सिल्दार से लेके सारे लोग आगे यह सारे लोग मिला करके इतने लोगेए 85 कर से नहीं हो सकता मैं कभी भी नहीं होता है पेप PAP का मतलब है और यह क्या है? PAP का मतलब है Public Effective Person जो Road Cutting में चली जाती है या कोई भी Land Government अगर Require कर लीधी है उस Land के जो Land Require कर लें to be a government वहाँ पे जो धर बना के लोगों को दिया जाता हूँ वो PAP में चले जाती है Example मैं आपको समझा रहा है जो मेरा यहांपर रोड मेंढ़ा, यहांड से रोड पहले ख्लान में नहीं था वर रोड यहांसे जारी यह रोड की winding है तो मेरे को cutting हो जाती है एशु अकुछ भेलोबल होगा तोnova को आपको दे देखें शुस्च को भाते हैं आज स्च बिलिंग में किने पीट के अधीे फ्लैट होते हैं और आज गतने पीट फ्लैट हें जो ऐसारे को नहीं मिले हैं सब्सक्रड़ों में जू साधा कि जया करना जाक ग। तो देसं रहें ये इस बोल्रेंट कहने है पार सांता जाले पर प्nes टेस फुन तो सिस्टम ऐसा है कि माल लीजे यहां पे 200 घर बना के बिल्डर को देना था इस सारे को मगर वहां पे टैनेंट 200 ही तो जो 50 फ्लैट होगा वो प्लैट हो जाएगा और जो रोड कटिंग में या जो गवर्मेंट लाइन करती है जो अफेक्टेड लोग होते हैं उन लोगों को वो फ्लैट दिया जाता है तो प्लैट के बज़ा से आज तक सरकार को कितना नुक्सान हुआ है अभी आपने मुस्से काद़ कि कि यह टोटल फ्लैट है जो गवर्मेंट को आज तक मिला ही है वो बिल्डर के पास ही पड़े हुए है और जो लॉस है कम से कम यहां पे साथ करोण की उनकी प्रॉपर्टी बिल्डरों के पास पड़ी हुए जो की गवर्मेंट को हैंडो मतलब ही नहीं हुआ है साथ हजार अगर फ्लैट है उसको अगर मैं पूरे बामें में एक अप्रॉक्समेंटली दस हजार का रेंट जो दस जार का रेंट नहीं होता है फंदरह जो डापी गांताल चोड़ता हूँ साथ करोड रुपया टर मंत रेंट ऐते जो को रैंट Laser net अगर यह फ्लाट को मिली होगी ठोगमेंट के पास हो तुआ साथ करोड रुपया करोड कर रेंट-बिल्डर क्मा रहे साल बर का सथा सो एसी挑 हो गया आलाफ दस साल सैंत् zich उंड से रेंट बिल्डर कमा चुक है यह गौवर्मेंट के फ्लैट से और अगर प्रॉपर्टी की मैं वैल्यू काउंट करा हूँ आपको कि माली चाहिए अगर फ्लैट पच्छीस लाग रुमें का भी मैं सारे का पकूँ तो साथ हजर फ्लैट इंटू पच्छीस लाग यह हो जाता है करीब पंद्रह हजार करोड की गवर्मेंट की प्रॉपर्टी है जो कि बिल्डरों के पास पड़ी हुए सरकार के पास आस्तर ही है और सरकार में उसके लिए कुछ भी नहीं कर रही है कि मेरे फ्लैट तुमने क्यों रखे हैं क्यों नहीं लिए अगर गवर्मेंट को फ्लैट मिलता तो वह जो पीपी पे अफेक्टेट लोग है उनको घर मिल गया है तो उनके जो बाहर विचारे भाड़ा दे रहे हैं गली-गली वह तो खतम हो जाता या वो फ्लैट गवर्मेंट खुद भाड़े पे अगर दे देती पे जितने लोगो इतना बड़ा पूरा पैसा पंदर आजार करोड की आज जब तक आपके पास कोई प्रॉपर्टी हाथ में नहीं आवे तो उसकी वेली जीरो है तो इनके पास आज भी एक साथ से सब्सक्राइब अपने पास रखाया जोंको नहीं दिया है और इसके लिए यह कुछ भी करने को तयार नहीं है गोवर्मेंट ने बहुत है कि सर्वे करके रिपोर्ट लाइए और जितने लोग है तरी की सबकी नोटिस करके या तो जो सेल परचेज हुआ या गलत तरीके से जो लोगों को फ्लैट मिला हुआ है या रेंट पे दिया हुआ है और जो एक्चुल टैनेंट इसमें नहीं रहता है उसको खाली कराया जाए है हाई कोट के ओर्डर को दो तरीके से वाँ परते हैं जब इनको किसी का घर डिमॉलिशन करना होगा तो क्लेक्टर के बास 24 गंटा टाइम है पुरां डिमॉलिशन कर देते हैं जाकर के और आज चार सा लोग या गवर्मेंट खैसे जब घआए उनको एंटरेश्ट ही न है नि गुद्वशन को प्रगाया देखार तो 때도 अ30 सारे काम करें या या पिल्डर के रिई अब हम तरक का मेरा घ्च बहुत अब वार गया बहूं को से मिलता हूं वह्ण के लोहों से आं बहुत लुगों को अ मुझे समझता है कि इस तरे में से पूरा सिस्टम है के लिए काम करती है उसमें कैलेक्टर काम करता आप जाएंगे आपको पूरा सी एक तरे मिलेगा तो इतना सारा स्कैंडल होने के बाव विल्डर आप बता है कि तरह बिल्डर बिहाइंड बार है जेल में कितने बिल्डर के हमा आपके पास नां से कि आपने सारे करते हैं उनके पास लेटर देएचा है मैं तो उनको तो डाप्रमेंट डेदू सारी चीज़ देने के बावजूद भी आज भी वह किसी भी बिल्डर के कारवाई करने को तयार नहीं है। क्यों नहीं कर रहे हैं, उनकी अंडर्स्टेंडिंग क्या है, बिल्डर की अंडर्स्टेंडिंग क्या है, सबको पता है। अगर फबली के लिए अगेंस काम करना है तो वह तुरंद चालो हो जाते हैं वह 24 गांडा थिवा ग्वाना उनके लिए काम करने के लिए उनके पास टाइम नहीं है क्योंसे हैं आज मैं कह रहा हुं कि मेरे पास बहुत सारे पहुत हैं जो बहुत जंब मैंने धर मी दिलाए हैं अब सबात्र कररें मगर अग्र कि सारा सथम कांड करें Cbagli good running there at the नवी सारे आपना काम कर ले सब्सक्राइब तो यह सारी जीज़े कि क childhood in Singیا कि मदद कर ने कि जोड़त नई है सोई जाएगा ना आपके पास बहुत सारे चैनलों में देखेंगे हमेसा कंप्लें राती है हमारे साथ यह हुआ हुआ आते रहते हैं मन उसको सॉल्शन क्या आता है कि अगर वहां पर उनको सॉल्शन मिल जा तो किसी के पास फूच आए अगर वहां सॉल्शन नहीं मिलता है अब चले जाए हाइप पर चले जाए भाड़ा नहीं मिल रहे हैं कि अगर जिसको घर नहीं मिला है वो इसको घर दे दे तो वह पूट में क्यों जाए इन्हों है हाई पाउर कमिटी बना कर ठीया अब तो रिवेंज कमिटी हो गई दुझली प्रूट में अभी अभी गर अब इसारे कमिटी है अगर सारे कमिटीयों में जज्मेंट लोगों को मिल जाए तो जो जाएंगे जो जितने मैंगिजिमाप कैसे पूर्ड में रहेंग कि इनके पास आप जाईए इनकी जो डूटी है वो डूटी अगर अपनी कर लें तो कोई आदमी किसी के पास नहीं जाएगा मगर यह अपन्दर पंदर साल से लोगों को घर नहीं बना रहा है पता चला जितने भी अलवाई है उसके नौंस उसने फुल्फिल ही नहीं करता है बहुत सारे बिदिंग यह उस ही नहीं आई हुई है मगर उस पे इन लोग किसी पर केस नहीं करते हैं कि इंग्जांपल आपको बनाऊंगा बढ़ अच्छा लगेगा कि इन्होंने क्या किया एक बिल्दिंग बने किसे बिल्दिंग में अगर तेरह माली की मालीजी बिल्द इन लोटी है मला किसे बिल्दिंग को बैस्मेंट जब बनाई जाती है तो बैस्मेंट पहले बनाई जाती है कि तो बैस्मेंट बनने के बात ही रग्पींध करदी हो recognizable है इस बेस्मेंट बन गी इन्हों ने उस पर कोई केस नहीं दिया फिर ग्राउंड फ्लोर बना होगा फर्स बना सेकेंड बना थर्ड बना मतला वो तेरा माला बन चुका है इन लोगों ने बिल्डर को पर एक भी केस नहीं डाला अगर लगाई का नॉम्स में बूलू तो आपने और पहले ब्रेक कर दिया और अल्रेड के अलव ने लिखाया एकये घर कोई भी नॉम्स ब्रेक करो गहाएं मार टीप हो जाएगी ऐस हो जाएगी लिया क्यों नहीं रहे हैं तो उन्होंने बेस्मेंट बन कि अब उसके बाद दरशे बंप यह वह चले गयाậं। लोग रहने मी चले गए हैं और आठ साल से रह रह द तो चाहने का मुतलब 12 से 13 साल तो पीछ यह जाए गया है वह स्यांकि पाश्माटे हैं तक पूली प्यास कि और टैंडा करता है विल्द के विल्द के विल्द के फिवर में सारे का बेस्पेंट से और बील्डर अंडर्टेकिंग देता है कि मैं यह बेस्पेंट नहीं यूज़ करूँगा। यह क्या तरीका है मैं काम करता हूँ एक बेलिंग में मेरे को दो माले की पर्मिशन मिले हैं मैं पांच माला आवा बना दूँ और मैं बोलू अगला तीन माला मैं नहीं बाप रहुगा इसका कोई नतरब है कौन बैठके देखने माला की वो यह रहा है कि नहीं हो राया रेंट पर दिया गया है कौन देखेगा खोई नहीं कोई अथा को शिस्टम ही नहीं हमारे का खाब और हम क्यों देखें चाहां में दोग में दिया गया तो आपने तीसरी बनाई ही जो पहले तो उसको डिवलीशन जो स्केंडल चल रहा हैं कोई इंडिया का भूक कहीं लाग करोड का पूल सीचनल है और मैं तो डॉक्य मेंट के साथ में लेने को तैयार हूं कोई अथुरती बनाइजाएं कोई कमिटी में बनाइजा है कमिटी कमें दीयुक्स करें सारे बजेक्न किये हुए और उसके बाव जूद भी एक भी फिल्डर पे करवई भी गौवर्मेंट कई लाग करूर रुपया गौवर्मेंट के पास आज लिया सकता है इसके हले तो मैंने पीमूप को भी लेटर लिखे लिए मदर होता क्या है एक लेटर नहीं मैंने पीमूप को छे लेटर लिखे रिप्लाई क्या आती है कि हम अगर कोई चीज वहां बेजते हैं तो वो क्या करते हैं वो लेटर रिवाट आ जाती है मंतराले में मंतराले सगुम्प के वसी एसारे को के डिपार्टमेंट पर यह उसी इ अगे किसी कलर का हूँ अब PiCap Partner मिनीश्टर को करती है तो भूम को फाइल के पास पास ही और फूर कोई एक्शन नहीं होता है तो प्राइप मिनीश्टर आफिस है जए परफिस होगया है कि हम यहां से लेटर बेंगे हो वहां से लेटर यहां बेजते हैं कि लास्ट भी कई दर्फिम मेंने बुला कि फर्णाड़िस जी इसके लिए कमेटी इसके लिए कमेटी को पूरी हेल्प करने के लिए मैं तयार बैठा हूं आपको जो चाये मैं आपको डॉक्यमेंट देता हूं उस बेस में आप वरिफिकेशन करेए और उसके उपर जो उसके अंदर है जाये वह सारे डिपार्टमेंट के लोग हो या तो बिल्डर हो या तो महां के रहिवासी चाहिए जिसने भी गलती कि जीए सब के उपर Firm करें, रजिस्टर करें, सब के उपर action लीजिए, अगर यह, हमने अगर ऐसा, 4-10 प्रोजेक्ट में देता हूं, खालिक मैं तो बोलौ को पूरे बंबे में आपको 3-4 प्रोजेक्ट में देता हूं, 3 प्रोजेक्ट देता हूं, मगर इसारे में आज तब यह सब कभी भी नहीं हुआ है कि इसारे डिपार्टमेंट किसी बिल्डर के ओपर इंडल स्ट्रिक्ट एक्शन लिया हो कि नहीं इनों ने गलत किया है यह नॉम्स के अगेंस गया और इंट ओपर एफाईयर किया आरेस्ट किया डालों ब्यांड बार इनको रहने तो छे साल आट साल इनकी प्रॉपटी अटेच किया जाए वह कुछ कर सकते हैं लोग करेंगे नहीं क्यों नहीं करना चाहते हैं यह तो सरकार को बना आप भी समझ रही है हम लोग तो सब्सक्राइब लिए कर सकते हैं कि अधर आपके पास अखर नहीं है आपको लगर आपको कुछ पताने हें हुआ हमारे आप सकस्कंडलनी हुआ है कि अगर हैं सब्सक्राइब को लग रहे हैं अगर सब्सक्राइब के बेता हुआ है कि कि सबका तो विकास नहीं होगा मंद सरकार अपनी विकास बहुत जो रोमे कर रही है अगर यही रहा तो पब्ली का विकास कभी नहीं होने वाला इसमें दो इजन का विकास हो रहा है एक तो बिल्डर का विकास हो रहा है और अपना विकास कर रही है और अपना विकास कर रहा ह और उसके अंदर से भी बिल्डर जो दे दिया वो मिलेगा नहीं वाकि नहीं मिल रहा है आज सरकार की रिवेहनी हुआज मैं बहुताया को साधे साथ सा लगार करोड हुए भाड़ा भुसने कमा के गया है क्या मिला सरकार को पुछ नहीं मिल रहा है है अजो पैंडर गए सकते हैं क्या करटन हो जाती है क्तने कुछ उससे क्या म 뭔ोगा कितने लोग बेगर होंगे कितने लोग करना इसकी किसी कोई चिंदा नहीं है आज बहुत सारे जो यह सारे की लोग है सुसाइट कर लिया है और बहुत सारे लोग इसकी वजह से मर रहे हैं आज मैं साड़े साथ लाग मैं आपको बलाग घर की बात रहा है और उसमें 50% लोगा पात रही है तो मतलब डारेक्ली अगर मैं बनाओ तो 18-20 लाग लोग को ऐसी रोड पर बून रहे हैं मेरा अगर नहीं मिला घर पेपर नहीं मिला आप सब चक्कती मार रहे हैं और कोड कचेरी में इसले केसे बढ़ रहे हैं तो इसमें एसारी को जो अभी तक उन्होंने किया है और जो कर रहे हैं अगर यही सिस्टम रहा तो आगे चलके बहुत बड़ा यह सुसाइड का एक अड़ा बन जाएगा एसारी सर्वीश शी आपके हमारे दर्शें को जो भी चान करीती है उसके लिए आपका बहुत बहुत धने बाद सर्वीश शी की बातों को सुनने के बाद अब आपको पता तो चली गया होगा कि ऐसारी अपना काम की इतना इमानदारी से कर रही है अगर आप भी ऐसारी से जुड़ा कोई भी सवाल पूछना शाहते हैं तो हमें स्कूल पर दिये गए नमबर पर संपर्थ करें या कमेंट कर सकते हैं ऐसारी से जुड़े अन्य सवालों को सांखाम फिर हाजिर होंगे आप देखते रहिए WNN News